जिला प्रशाशिन में हमिरपुर में बजार को खोलने का समय सुबार से शाम 4 वे तक निर१ारित किया है लेकिन बजार में गरामकों की कम आवाजाही के चलते। हमिर्पूर बेपार मंडल ने सर्व सहमती से बजार को बंद करने के समय में एक घंटे की कटाउती शाम को की है हमिरपूर बैपार मंडल के परधान अनिल सोनी ने बताये कि समय कम करने को लेकर बैपारी के ओर से बार बार सुझा वारे थे जिसके बाद ये फैंसला लिया गया है प्रधान अनिल सोली ने बताया कि ग्राकों की कम संख्या वो बेपारियों की सेहत की शुरक्षा को देखते हुए अब बजार को सुबा आठ से शाम तीन वजे तक खोलने का फैसला लिया गया है बेपार मंडल हमिरपूर के पास बहुत सारे दुकानदारों की बारबार रिक्वेस्ट आती रही बारबार हमें इंसिस्ट करते रहे कि बजार की थोड़ी सी टाइमिंग के बारे में कि एक तो बजार में जब तक ये ट्रांस्पोटेशन की फैसलिटी नहीं है चलती है तब बजार में कस्टमर कुछ कम हैं तो हमारे दुकानदारों को कुछ ऐसा लगता था कि इसमें कुछ टाइमिंग चेंज करने की जरूरत है तो उस लिहाद से हमने इस टाइमिंग को चार से तीन करके अपने जितने भी दुकानदार भाही थे उनको थोड़ी रहात दी है ताकि दुकानें और इसका दूसरा पहलू यह था कि जितने भी लोग हमारे दुकानदार भाही हैं तो उनकी सुरक्षा और उनका स्वस्ते भी हमारे लिए बहुत ही महत्वर्ण चीज है तो हमने उस लिहाद से भी इसको एक गंटा जो कम किया है तो इसमें जितना भी यह सारी सहयोग से और बेपारियों की अपील थी ऐसी तो इस करके हमने ये गंटा कम किया है बजार में बहीं दुकानदारों ने भी बेपार मंडल के लिए इस फैसले का स्वागत किया है दुकानदार अश्मी जुगोता ने खुशी जाहर करते ही कहा कि बेपार मंडल ने समय कम करने का सही फैसला लिया है ये जो बेपार मंडल ने टाइमिंग एक घंटे के लिए कम करी है वो हम सब बेपारियों के हित के लिए है जिसका कि मैं भी तेह दिल से स्वागत करता हूँ और ये सब विपारियों के हित का है और इन सब के सुझाव से ही ये टाइम कम किया गया है ताकि सबी सुरक्सित रहें पिछले दिन भी आपने देखा होगा कि हमी उर्पोर्डिस्टीक में 15 केस आये हैं तो मेरी तो सबी विपारी भाईयों से यही अपील है कि खुद भी सुरक्सित रहें और आने वाले ग्रावकों के भी सुरक्सा का ध्यान करें और जितना कम से कम समय में हम घर से बाहर निकलें वो हम सब के हित में है आपको बता दे कि हमी पुर्जिला में करोना संकरमन के सबसे अधिक मामले सामने आ रहे हैं ऐसे में विपारी वर्व भी अपनी सुरक्षा को लेकर खासा चिंतिद है